खाद्य तेलों से जुड़ी बड़ी खबर। सरकार ने देश में खाद्य तेलों की कीमतों को नियंत्रण में रखने के उद्देश्य से इनके आयात पर सीमा शुल्क में रियायत की अवधि छह महीने बढ़ाकर आगामी मार्च तक कर दी है। खाद्य मंत्रालय ने रविवार को कहा है कि विशिष्ट खाद्य तेलों पर रियायती आयात शुल्क की अवधि बढ़ाकर मार्च 2023 तक कर दी गई है। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड ने खाद्य तेलों की घरेलू सप्लाई को बढ़ावा देने और खुदरा कीमतों को नियंत्रण में रखने के लिए 31 अगस्त 2022 को ये निर्णय लिया था और इस निर्णय का मुख्य उद्देश्य घरेलू सप्लाई बढ़ाना और कीमतों को नियंत्रण में रखना है। सरकार का कहना है कि खाद्य तेल की वैश्विक कीमतों में गिरावट और आयात शुल्क में कमी के कारण देश में खाद्य तेलों की खुदरा कीमतों में काफी गिरावट आ चुकी है। कच्चे पाम तेल, आरबीजी पामोलिन, आरबीजी पाम तेल, कच्चे सोयाबीन तेल, परिष्कृत सोयाबीन तेल और कच्चे सूरजमुखी तेल के साथ परिष्कृत सूरजमुखी तेल पर मौजूदा शुल्क व्यवस्था में आगामी 31 मार्च तक कोई बदलाव नहीं होगा। पाम तेल, सोयाबीन तेल और सूरजमुखी तेल की कच्ची किस्मों पर आयात शुल्क फिलहाल शून्य है। हालाँकि पाँच फीसदी कृषि और दस फीसदी सामाजिक कल्याण उपकर को ध्यान में रखते हुए इन तीन खाद्य तेलों की कच्ची किस्मों पर प्रभावी शुल्क पाँच दशमलव पाँच फीसदी तक पहुँच जाता है। वहीं पामोलिन और रिफाइंड पाम तेल की परिष्कृत किस्मों पर मूल सीमा शुल्क साढ़े बारह फीसद है, जबकि सामाजिक कल्याण उपकर दस फीसद है, इसलिए प्रभावी शुल्क तेरह दशमलव सात पाँच प्रतिशत है। परिष्कृत सोयाबीन और सूरजमुखी तेलों के लिए मूल सीमा शुल्क साढ़े सत्रह फीसद है और दस फीसद सामाजिक कल्याण उपकर को ध्यान में रखते हुए प्रभावी शुल्क उन्नीस दशमलव दो पाँच फीसदी होता है। Bureau report, market times TV.